मौश्याजाजाजाजाजाजाजा मौश्याजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाज तूहां पौार्फ UP बद्वार्ट मतने मेरे कीज़तों ने भीक मेरे करते हैं इसलिए के तून्मक्राइसिय हो या मेंसार्थ Caroline हो और वादे बात है कि ज्ज़ातर हकूग मार्डशी और मुल्की जो हैं वो अक्सरियती पार्टी के पास तरे जाते है क्रीजी असानिया उनके पास होती है अकलियती ग्रोप जो हमेश हमारूम रहते है तो अकलियत करार उसको दिया जाता है जिसके मुतालब ये तस्रीम किया जाए कि अक्सिरियती पार्टी की जद में ये आ जाएंगे इनके हको तो असल हकोग से भी ज़्यदा उनको दिये जाते हैं ताके अवाब में उनके भी आवाज हो और सरकारी हलकों में उनको भी मुलादमते मिल सकें उनको भी अख्यारात तसावर में तो मैं ये वाज़ करना जो भी समझते हैं जमाते अहमदिया का एक ग्रुप जो खिलाफत और हद्विस्लाम की नभूत के हवाले से इखतलाफ के बाद हम से एरादा हुआ और लाहुरी ग्रुप के लाया उस हवाले से भी हज़ूर शरह महला से सवाल बूचा गया कि आप उन्हें क्या सबज़ते हैं जी बस हज़ूर ने एक ये लफ्स में जवाब गिया अहमदी बावजूद इस खिलाफ के हम उन्हें अहमदी ही समझते हैं अब मैं आपसे अर्श करूँ कि तमाम खुलफा अधर मुस्लिम आउज में भी ये फरमाया कि जो लोग खिलाफत से अलग हैं वो निजाम जमाद से ज़ूर अलग हैं मगर जब खुद अपने तहीं हमदी कहते हैं हम उनको गहर अम्दी कह सकते हैं यही हमारा मसलिक है एक सथ कहता है कि मैं मुसल्मान हूँ हम यकिन उसको मुसल्मान कहेंगे एक एगा मेरा हिंदू इसम से तालुक है हम उसको हिंदू कहेंगे तो यह बन्यादी मसलिक है जमाद कहेंगी है अब मैं एक थोड़ी सी बात आपके जासे इस स्रिस्रे में करने चाहता हूँ हज़र्त अम्वियल मुम्मिन के जवाब वो जो मैंने अर्थ कर दिये बात ये है के हज़र्त खलीफद मुसी सालिस की अजाज़ से ही मैं जल्सों में जाता था खाव खुद्दाम के जल्से हो बद्द मली में मुसी मौना ताल मुझीब साराशिद उस्षट खुदामरेंदिया के उस्षट तो खुदामरेंदिया मरकिजिया थी उसके सदब से उनके साथ वहां पर गया इसके अलावा भी कही मौकों पर जाने का मौका मिला तो बड़ी दिल्चस्प बात हुई वहां पर बड़ी मजबूत जमाद की जमाने में बद्द मली में खैर मुबाइन की समझाती थी वहां दो बाते हुई एक बात तो उसक हुई जबके मैं बड़ी मली के प्रिलिजन्ट साथ की बैटक में बैशे हुए किताबें खोले हुए आखरी अपने नोट लेका था और चार बात मिन बाकी होंगे यौम मुस्यमाओ की तकरीब थी मैं कुछ लेकर रहा था किताबों की तकीब दे रहा था तो एक परजोश दाईरला नौजवान थे उन्होंने अस्सलाम कहा और आगे आया और साथ दो बड़ी बड़ी लबी डारी रखने वाले एल इलीस बज़ुर्ग गालम भी थे खासी बड़ी मुर्थी उनकी और इजाजा करीम कौम इन फाकर मुख आँ अज़ूर के इर्षाद है किसी कौम का कोई मौज़स शखस है तो उसका खायर मगदम करना चाहिए यही इर्षाद नौज़ी है यही हमने इक्तियार की है यह नहीं है कि अज़ूर्ब खलीफ़तलमसी खामस पिछले से पिछले साल लुज़ाने से जब गुज़ने वाले थे तो वहां हभी वर्मान बौका की जो आलाद पर यह है वो उन्होंने हिंदों की तरे वहां पर ख़ज़तलमसी खामस के आमद पर आपके नाम पर पुतर जाने शुरू की हिंदों का यह होता है कि जब किसी की मुखालवत करते हैं तो फिर उसका पुतरे जाते हैं यह और यह सुरु पर बाद में बाद के दुनिया ने भी की बहराल यह ख़बर हिंसमाचार में रखता बाद में भी शायद पड़ी होगी तो यह उनका इकराम का अंदास था रसुल्ला ने तो यह फरमाया था उनके इकराम किया जाना चाहिए और आरारी चुँके मुझस्टम कांगरिसी और टमिलिस्ट थे उन्होंने उस वक्त हिंदू की तरह पुतले जलाए और यह पुतले जलाते हैं हिंदू उस वक्त जबके कोई हिंदू विरोनी मुल्क में मर गए तो उसकी किता कोई जगा नहीं लगा सकते हैं फिर वो उसके नाम पर पुतला जलाते हैं दर से तो ये उस्वाए गांधी और उस्वाए पटेल पर अमल किया उन्होंने आँ हजूर स्वाइब के चाकर होने के पार्ख से इजाजात रिमों कौम इन फाकरमू के लिहाद से इजाज इक्राम बिठाया उनको अलनकि वक्त दो तिन मिन जब रह गया है और मैंने जाना था और सेंगरों के तावाद में अमधी इंटितार में थे और मरकजी नमाएंदा था मैं मैंने के इरिशाद फरमाएं आपके बड़ी ज़रा नावादी है कि आप की जारत हुई ऐसे वक्त में जब दो तेन मिन मेरे यहां से जलसागा में जानी कर रहे गया है मक्सूद यह था कि यह गौर फरमाने कि यह लिमाएं मेरे लिए करना कि यह दो स्वाल अमले के आया है मैंने की फरमाएं करना कि यह आप जो लहौरी करूप है इसको क्या समझते हैं आप यह उन्होंने स्वाल किया अज़र ने मेरे दिल में डाला कि यह तुम्हें उल्चाना चाहते हैं तक्रीश के पहले जितरे अज़र्द मिश्कीन फरिदाबादी ने हज़र्द मुस्टिम मजई अब्द एस्ला के खिंवत में लतीफा सुनाया कि मैं हज़रण नवाब मुहम्मद अली खान साब और हज़र्द नवाब जाला अब्दिलल्लाग खान साब आपने में लगे कि मैं दोनों का खादिम हूँ चंद देन हुए दोनों ने मुझे आवाज दी अपने अपने काम के लिए अब मैं बड़ा प्रिशान था तो मैंने उची आवाज से ये ये लफ़ कहे है जो शेर कहे है ये जो बर्दिक नवाबैने मुझे पकारा मदमून होगिया ल्टा पुल्टा सारा थारत मस्जिब मौद अश्राम बहुत मुस्कराए तो मैंने भी ये ख्याल किया कि आब ये लोग मदमून को ल्टा करने के लिए आये हैं खुदाने मेरे जेन में डाला मैंने का जी हज़त बात ये है आपने लहुरी ग्रूप के मुझे ले पूछा है न हमारा उतना इखिलाफ लहुरीयों से नहीं है जितना आपका बरेल्वियों से है आप बरेल्वियों को मुश्रिक कहते हैं और वो आपको गुस्ताफ रसूल कहते हैं हम लहुरी जमात को आमदी कहते हैं ना उने गुस्ताफ रसूल का भी का है और ना मुस्रिक का नाम दिया है इखतलाफ सिर्फ इतना है कि हदीश रसूल में आने वाले मुस्य बन्यम्रीम के लिए चार दफा नबी उल्ला का लफ़ इस्तमाल किया है हम कहते हैं कि नबी से मुराद हकीकतां नबी है जिन पार्टियों में हम अलमा मौजूद थे आपने उनको नजर अन्दास कर दिया ये दरसल एक ऐसी जमाद के लिए तरदेमी देता जो कि मजभी होने का और मुस्लमान होने का अलमदार हो जिया हूँ